Welcome to Lily artist fabric works. आज मैं आपको डार्क ग्रीन कलर के क्लॉथ पे डेज़ी पेंट करके दिखाऊंगी और उसके लिए मैंने कलर स्काई ब्लू और वाइट यूज़ किया है। इस वीडियो के बाद मैं अल्फ़ाबेट ज़रूर पेंट करके दिखाऊंगी। मैं एकदम भूल गई थी, मेरे दिमाग से निकल गया था, तो फिर मैंने आपका कल कमेंट पढ़ा तो मुझे याद आया। तो मैंने पहले सोचा था कि स्केच बना के दिखा दूँ, फिर मैंने सोचा कि नहीं एक दिन रुक जाती हूँ, फिर पेंट करके भी दिखा दूँगी। तो इतना वेट करने के लिए thank you so much, और मैं भूल गई थी उसके लिए सॉरी। ब्रश यहाँ पे मैं थ्री नंबर का राउंड ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये लोकल मार्केट में आपको मिल जाता है और इसका हेयर काफ़ी अच्छा होता है। इस ब्रश के ब्रांड का नाम मिल्टन सुपर है और इसके ज़्यादातर ब्रश मैंने यूज़ किए हैं, काफ़ी अच्छा है और लोकल आपको आराम से मिल जाता है। इसके वुड भी अच्छी होती है और हेयर भी, तो आप इसको एक ट्राई दे सकते हैं। अभी इसको मैं वाइट और स्काई ब्लू को साथ में बना रही हूँ, तो आप ये ध्यान दीजिए कि मैंने डिप कब कौन से कलर में किया है, तो आपको ज़्यादा आसानी से समझ आएगा। अभी फर्स्ट लेयर में उतना एक्सप्लेन करने के लिए कुछ है नहीं, इसमें ज़्यादा आपको देखना है और नोटिस करना है कि मैं किस तरीके से पेंट कर रही हूँ। तो सबसे पहले हम सारे फ्लावर का फर्स्ट लेयर बना लेंगे। तो आप इसमें एक बार देखिए, ऊपर की जो हम पेटल है थोड़ी बड़ी बनाएंगे, थोड़ी लंबी, और नीचे की थोड़ी छोटी। इस तरीके से जो मैंने पहला और दूसरा बनाया है। अब मैं दो आपको बराबर बराबर भी बना के दिखा दूँगी, तो आपको जो अच्छा लगे आप बना सकते हैं। बट ये जो दो मैंने अभी पहले बनाया है, इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपका ज़्यादा अच्छा लगेगा। लेकिन अगर आप बिगनर हैं और अभी उतने अच्छे से आपका बन नहीं रहा है तो आप एक सर्कल ड्रॉ करेंगे और सारा इस तरीके से जो अब मैं बना रही हूँ, तो इसमें मैं अभी देखिए आपको बना के दिखाती हूँ, उस तरीके से भी बना लेंगे, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है। अब देखिए सारे फ्लावर की फर्स्ट लेयर बना ली है। अब पेंसिल से अंदर छोटा सा सर्कल ड्रॉ करूँगी।
सर्कल हम ड्रॉ कर रहे हैं क्योंकि अभी हमें एक बहुत ज़रूरी स्टेप करना है। तो अब हम सर्कल ड्रॉ करके स्काई ब्लू कलर लेंगे और उस पर थोड़ा सा स्मच करते हुए इस तरीके से कलर लगा देंगे। और क्योंकि अभी हमें जो सेकंड लेयर बनानी है वो हम लाइट लेयर बनाने वाले हैं, तो हमें थोड़ा सा इस यहाँ पे जो अंदर के साइड पे डार्क चाहिए, इस तरीके से हम इसको करेंगे। और ये स्टेप ज़रूरी है, इसको आप स्किप नहीं करिएगा, क्योंकि अगर आप स्किप करेंगे तो फिर मैं गारंटी नहीं ले रही कि आपका कैसा लगेगा, क्योंकि यहाँ पे हमें डार्क चाहिए। ठीक है, अब देखिए मैं वाइट कलर ले रही हूँ, सेकेंड लेयर मैंने बनाना शुरू की है। ठीक है, इस तरीके से हम अब सेकेंड लेयर बनाएंगे डेज़ी की। देखिए फर्स्ट फ्लावर हमारा तैयार है पेंट होके। अभी उसमें पराग बनाना है, वो तो मैं आपको सारे फ्लावर की सेकंड लेयर बनाने के बाद बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी। अभी तो ये सिंपल है, तो इसमें हमें सिंपली बस वाइट कलर लेना है, ओनली वन कलर, और उससे हम छोटी छोटी पेटल अपनी बनाते चले जाएंगे। फ्लावर हो गया हमारा। आप ध्यान से सुनिए पराग कैसे बना रही हूँ। सबसे पहले हम लगाएंगे येलो और ब्राउन कलर को मिक्स करके मैंने रखा है। यही कलर मैंने अभी पिछली वीडियो विस्कस में भी यूज़ किया है, तो आप देख सकते हैं वहाँ पे। अब देखिए इसको मैं हाफ फिल करूँगी, हाफ से कम ही फिल करेंगे, और फिर जो स्पेस हमारा बचा है थोड़ा सा छोड़ते हुए उसमें हम येलो लगा देंगे और इसके ऊपर से भी थोड़ा येलो लगा देंगे। ये हमें बहुत कम चाहिए था डार्क वाला। देखिए जिस तरीके से मैं बना रही हूँ पराग, इसी तरीके से बनाना है, तभी आपका बहुत ही ईजिली और बहुत ही ब्यूटीफुल लुक आएगा। मेरी कोशिश रहती है कि स्टेप मैं सिंपल बताऊँ, बट उसका रिज़ल्ट हमेशा बहुत अच्छा आए। अब देखिए थर्ड कलर हम लेंगे वाइट, और जो हमारा थोड़ा सा सर्कल का पार्ट बचा हुआ था, हमने छोड़ा था, उसमें इस तरीके से डैब डैब करते हुए लगा देंगे। अब देखिए हमारा परफेक्टली बन के तैयार है।
डेज़ी का पराग। और हमारा फ्लावर भी बन चुका है। अब हमें बनाने हैं इसकी लीव। लीव की ट्रिक मैंने आपको बताई थी कि आप डेज़ी की लीव कैसे बनाएंगे, जो मैंने ब्लैक कलर के क्लॉथ पे आपको येलो और white डेज़ी पेंट करके दिखाया था। यहाँ पे भी मैं आपको सेम एक्सप्लेन कर दूंगी कि अगर आपने नहीं देखा है वो वीडियो तो आपको यहाँ से समझ आ जाएगा। पत्ती के लिए जो ब्रश मैंने उस वीडियो में यूज़ की थी उस वही ब्रश मैं इसमें भी यूज़ कर रही हूँ। ये फ्लैट है बट ये थोड़ा डायगनली कटा हुआ है और इससे हम अपनी पत्ती बनाना शुरू करेंगे। मैं तो डायरेक्टली बना रही हूँ फ्री हैंड, लेकिन इसकी ट्रिक क्या है कि आपको याद रखना है कि जो आपके घर में धनिया आती है या सोआ आता है, अगर आपको पता होगा सोआ, क्योंकि हो सकता है आपको सोआ नहीं पता हो लेकिन धनिया तो पता है, कोरिएंडर लीव्स सबके घर में यूज़ होती हैं। तो आपको वही दिमाग में रखना है कि इसकी जो लीव है उसी तरीके से होती है, और ये दिमाग में रख के जब आप बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से बनती है आपकी, बट इसमें थोड़ी प्रैक्टिस चाहिए। और ये ब्रश जो है ना, ये इसके लिए परफेक्ट है। इस वीडियो में मैं ब्रश का हेयर दिखाना आपको भूल गई हूँ, तो मैं लास्ट में आपको दे दूँगी ब्लैक वाले क्लॉथ पे जो डेज़ी मैंने बनाई है वो देख लीजिएगा, उसका लीव का पार्ट, उसमें मैंने आपको ब्रश शो भी किया है, अगर आपको ब्रश के बारे में जानना है तो। अभी देखिए मैं सैप ग्रीन और लाइट ग्रीन यूज़ कर रही हूँ, और आपके पास लाइट ग्रीन नहीं है तो आप सैप ग्रीन में वाइट मिला लेंगे। इसका जो स्ट्रक्चर है कि किस तरीके से लीव बनाना है वो मैं सैप ग्रीन से बना रही हूँ। जो हमारा क्लॉथ है वो खुद ही ग्रीन कलर का है और उसके बाद उस पर लाइट ग्रीन से उसकी लीव्स बनाऊंगी ताकि वो दिखे। साथ में मैंने डार्क ब्लू की वो बॉटल रखी है, उसको मैंने कहीं कहीं डंठल पे लगाया है क्योंकि ये ग्रीन क्लॉथ है हमारा, तो जहाँ मुझे डार्क चाहिए था। ज़्यादातर मैंने ज़्यादा यूज़ नहीं किया है, बहुत एक दो जगह यूज़ किया है, तो अगर आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। मैंने पहले फ्लावर बनाया था, अब मैंने लीव्स बनाना शुरू की, तो मैं इसको रैंडमली बना रही हूँ। और जो मैंने फ्रेम लगाया था, मैं पूरा फ्रेम में जहाँ जहाँ स्पेस है वहाँ वहाँ सही एंगल में लीव्स बनाऊँगी। तो फिर देखते हैं कि ये कैसा लगता है। अभी तो हमारे ऊपर का पोर्शन थोड़ा सा खाली है, तो वहाँ पे भी हम बनाएंगे।
ऑलमोस्ट हमारी डिज़ाइन पेंट हो गई है, बस यहाँ पे छोटी छोटी सी लीव्स जो मुझे बनाना है एक दो बनाऊंगी और बाद में मैं लाइट ग्रीन से थोड़ा हाईलाइट की, और ये है इसका कंप्लीट लुक। कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट वीडियो में आप क्या देखना चाहते हैं वो भी बताइए। ये थी हमारी आज की डिज़ाइन। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई डिज़ाइन के साथ। Till then take care, bye bye.